मंत्री बन गई, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है और मैं आपको बता दूँ कि बहुत सामान्य परिवार से मैं हूँ, में रही।
आप बहुत खुश मिजाज हैं और कभी गुस्सा आता है आपको किसी चीज़ को लेके?
नहीं, गुस्सा होने का कोई जेन्युइन कारण हो।
क्योंकि जब भी मैं देखता हूँ आपके चेहरे पे स्माइल ही रहती है।
हाँ, नहीं।
आप देवरिया खास में रहती हैं, ज़मीन को लेके कोई विवाद हो गया था, मीडिया में भी काफ़ी आया था, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि डॉक्यूमेंटेड है। अ, क्या मामला था और क्या था?
वो एक्चुअली वो ज़मीन जो है हम लोगों की पुस्तक।
अ, एक बार देवरिया में किसी कार्यक्रम के में जाने के दौरान आपके काफिले पे हमला हुआ था, ये अखबारों में हमने पढ़ा, तो क्या मामला था? हालांकि अ, अखबारों में पेरेंट्स का भी पक्ष आया था, चूंकि लड़के नाबालिग थे, कि हमला नहीं हादसा है, तो क्या था ये मामला? बहुत दिलचस्पी है जानने की।
आ, ये ए, ये मैं कह सकती हूँ कि अ, वो लड़का कम एज का था, ज़्यादा एज का था, नहीं मुझे।
नमस्कार, मेरा नाम सुदीप्त त्रिपाठी है और आप द लोकतंत्र देख रहे हैं। आज हमारे साथ ग्राम्य विकास राज्य मंत्री vijay laxmi gautam जी हैं। अ, मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
अ, मैम मेरा पहला सवाल है कि आपकी कोई पॉलिटिकल पृष्ठभूमि नहीं रही, बेहद सामान्य परिवार से आप आती हैं, तीन बार चुनाव लड़ा है आपने और जिसमें दो बार आपको शुरुआती दो बार हार मिली है, तीसरी बार आप जीत चुकी हैं, मंत्री बन गई, कैसा लग रहा है?
अ, बहुत अच्छा लग रहा है और मैं आपको बता दूं कि बहुत सामान्य परिवार से मैं हूँ। इतना सामान्य परिवार कह सकते हैं कि बिल्कुल राजनीति का कोई एबीसीडी पूरे परिवार खानदान दूर दूर तक कोई नहीं था। और हमने जब काम किया तो हमें बिल्कुल ही नहीं पता था कि मैं विधानसभा का चुनाव लड़ूंगी। एक कार्यकर्ता की बात भारतीय जनता पार्टी के साथ लग करके मैंने काम शुरू किया और जिन जिन दायित्वों पर रही, नगर मंत्री रही, नगर उपाध्यक्ष रही, महिला मोर्चा जिले की अध्यक्ष रही, दो दो बार रही, फिर जिले में मंत्री रही, उपाध्यक्ष रही, फिर क्षेत्रीय में रही, फिर मैं प्रदेश कार्य समिति सदस्य हुई। इतना लंबा दौर भारतीय जनता पार्टी के साथ काम करने का एक्सपीरियंस रहा। फिर अ, हमेशा से भारतीय जनता पार्टी महिलाओं के लिए बहुत सपोर्टिंग रही और बहुत इजी लगा मुझे काम करने में। मैं उस दौर में काम की जब महिलाओं का अकाल था, महिलाएं मतलब राज हाँ, बानवे से राजनीति में महिलाएं ऐसे लोगों के बीच में मंच पे आके बैठना और काम करना बहुत ठीक नहीं, उस समय ठीक नज़रिए से नहीं देखा जाता था।
उन्नीस सौ बानवे से शुरुआत है आपकी राजनीति।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी हमेशा हम सभी के मतलब मेरे व्यक्तिगत बहुत सपोर्ट की और जितनी भी हमारी बहनें निकलती थी भारतीय जनता पार्टी महिलाओं का हमेशा ही सपोर्ट करती थी। कभी भी भारतीय जनता पार्टी में ऐसा नहीं लगता था कि एक परिवार के बीच में हम नहीं चाहे, चाहे जितने लोगों के बीच में रहें, जितनी रैलियां हो, कहीं जाना हो आना हो, बहुत सपोर्टिंग थे लोग। तो इसलिए काम करने में बहुत ईजी रहा और मेरा ध्येय भी था कि मैं अपनी पहचान बनाऊं, लोगों के बीच काम करूं। सबसे बड़ी बात कि मैं अपने माता-पिता की इकलौती संतान हूँ और बहुत सारी बातें मेरे माता-पिता को सुनने को मिलता था। मेरी माताजी को इनके तो लड़के नहीं हैं, तो इनका क्या वंश चलेगा, इस तरह की बातें आती थी। तो मेरे मन में आता था कि मैं एक ही बेटी हूँ तो क्या हुआ, हाँ, पर मैं अपने माता-पिता का नाम रोशन करूँगी और इसको मैं आगे ले चलूँगी।
लेकिन एक प्राउड फील कराना है।
मतलब मुझे रास्ते नज़र नहीं आते थे, पर मैं जब एक पार्टी में काम करना शुरू कर दी धीरे-धीरे, तो मुझे बहुत सपोर्ट मिला और मैं आगे तक आई और पार्टी ने फिर मुझे चुनाव भी लड़ाया 2012 में। तो उस समय विपरीत धारा में बिल्कुल था, पूरा समाजवादी उस समय था।
हाँ, बहुत बहुत टफ कंपटीशन था।
हाँ, लेकिन फिर भी जहाँ पे भारतीय जनता पार्टी 12,000, 13,000, 14,000 से वोट ऊपर नहीं पाती थी, पूरा समाजवादी का गढ़ था वो। मैं जब चुनाव लड़ी तो 33,000 वोट पाई और जनता ने काफ़ी सपोर्ट किया। मैं दूसरे नंबर पे रही और मैं लगातार फिर चुनाव हारने के बाद भी एक विधायक की भांति मैंने लगातार काम किया। मुझे कभी मतलब ये नहीं लगा कि मैं चुनाव हारी हूँ, हमेशा जीतने और जीत की उतनी जनता हमें वोट की थी, तो जनता के सुख में दुख में हर समय उनके हर जो भी उनकी कठिनाइयाँ होती तो उनमें आगे बढ़ चढ़ के रहती थी। और उसके बाद से 17 में भी मैं चुनाव लड़ी, फिर 17 में भी मैं चुनाव हार गई और फिर हाँ, तो चुनाव हार गई।
इस पे सवाल पे आगे आएँगे।
फिर मैं 22 में लड़ी तो 22 में मैं जीत गई चुनाव और जीती तो मैं विधायक बनी। तो मुझे ये भी ज्ञान नहीं था कि मैं मतलब मुझ जैसे एक अदना कार्यकर्ता जो तीसरी बार जीत के आएगा और अनुसूचित परिवार से है, दलित परिवार से है, इतना कमज़ोर परिवार से है और उसको इतना बड़ा दायित्व मिल जाएगा।
उसको इतना बड़ा दायित्व दायित्व मिल जाएगा।
इसके लिए तो मैं अपनी पार्टी को, अपने शीर्ष नेतृत्व को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। उनके मैं आभारी भी हूँ कि मुझे इस लायक बनाया है कि मैं अपने दलितों के, महिलाओं के, युवाओं के, किसानों के सबके साथ नित्य प्रतिदिन जुड़ करके उनकी समस्याओं का समाधान कर रही हूँ।
कैसा लगता है जब आप संघर्ष के दिनों को पीछे देखती हैं उन्नीस सौ बानवे से लेके अब तक, कैसा लगता है, क्या महसूस होता है?
हाँ, बहुत अच्छा लगता है। मुझे लगता है कि कोई चीज़ अगर लक्ष्य बना के चला जाए और उसको देखा जाए कि हाँ, यहाँ तक हमें पहुँचना है, तो वो संघर्ष बहुत अच्छा लगता है कि उन दिनों मैंने इतना संघर्ष किया और आज मैं इस जगह पे हूँ। और कोई भी व्यक्ति मुझे लगता है कि इससे सीख भी ले सकता है कि हाँ, अगर हम लक्ष्य बना करके उस पर आगे चलेंगे तो निश्चित रूप से हमें सफलता मिलेगी।
संघर्ष के दिनों का कोई ऐसा किस्सा जो आपको प्रेरित करता हो कि नहीं मुझे अपना लक्ष्य हासिल करना है?
होता था बहुत। संघर्ष के दौरान ही जब लोगों की जन समस्याएं आती थी मेरे पास, और उस समय जब हम पद पे नहीं थे, कुछ नहीं कर पाते थे, फिर भी हॉस्पिटल से लेके तहसील तक उनकी लड़ाई लड़ते थे, तो हमेशा ये लगता था कि काश मैं जीत जाती और लोगों की समस्याओं का समाधान कर पाती।
मतलब एक कसक रहती थी कि मैं कुछ नहीं कर पा रही हूँ।
हाँ, एक कसक रहती थी कि कुछ नहीं कर पा रही हूँ, तो इसका कसक रहता था हर समय, क्योंकि मैं जनता के बीच ही हर समय रहती थी। और 12 बजे रात को भी जनता मुझे फ़ोन करती थी कि हॉस्पिटल में एडमिट कराना है तो यहाँ ये करना है, तहसील में ये काम है, तो कचहरी में ये काम है, एसडीएम से बात करना है, लगातार मैं बात करती भी थी और लोग कुछ कुछ सुनते भी थे, कुछ नहीं भी सुनते थे, लेकिन एक कसक रहती थी कि आम जनता की जो समस्या है, जो नितांत आवश्यक है कि उसका समाधान हो, और वो नहीं हो पाता था पिछली सरकारों में, जो आज हमारी सरकार में वो सब कुछ हो रहा है और मैं कर भी पा रही हूँ।
उन्नीस सौ बानवे से आपकी राजनीति की शुरुआत हुई और आप मंत्री बनी 2022 लोकसभा विधानसभा चुनाव जीतने के बाद, माफ़ करिएगा। जो उन्नीस सौ बानवे से पहली बार आपने 2012 में चुनाव लड़ा भाजपा से। उन्नीस सौ बानवे से भाजपा दो हज़ार बारह तक आप भाजपा के विभिन्न पदों में पहली बार चुनाव लड़ा, हार गई। दूसरी बार आपने समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ा, तो क्या परिस्थितियां बनी कि आपको पार्टी बदल के चुनाव में उतरना पड़ा?
हाँ, एक्चुअली 2012 से 17 तक मैंने बताया कि जब मैं चुनाव हारी 2012 से और 17 तक, तो मैंने कभी ये समझा नहीं कि मैं विधायक नहीं हूँ, क्योंकि पार्टी का नेतृत्व मैं ही कर रही थी और लगातार जनता की समस्याओं के साथ थी और मैं बहुत दिल से, हृदय से, श्रम से लग करके लगातार मैंने काम किया। लेकिन किन्हीं भी कारणों से, मैं उन कारणों को नहीं बताना चाहूँगी, लेकिन किन्हीं भी कारणों से टिकट मेरा कट गया और मैं निर्दल घूम रही थी। समाजवादी पार्टी हाँ स्वयं ही बुला करके हमको टिकट दिया।
हाँ, मैंने देखा।
हम किसी से हाँ हाँ नहीं, मेरा कोई अप्रोच था ही नहीं कहीं, मैं हमेशा से हाँ हाँ मैं भारतीय जनता पार्टी की ही नेता थी और मैं भारतीय जनता पार्टी से ही लोग मेरी पहचान थी और लोगों को मैं जानती थी।
मतलब आपने अप्रोच नहीं किया था, वो मिल गया था। या तो आप निर्दल लड़ती या फिर टिकट से।
अन्य पार्टियों में मेरी कोई जान पहचान नहीं थी, ना ही मैं जानती थी। लेकिन निर्दल से मैं आठ नौ दिन जब लड़ी तो पार्टी ने स्वयं बुला करके हमें टिकट दिया कि नहीं आप लड़िए, आप जीत जाएंगी, आपने बहुत श्रम किया है। तो मैं चुनाव लड़ गई। चुनाव लड़ने के बाद समाजवादी पार्टी में भी मैं लगातार जनता के बीच रही और जनता के सुख दुखों में रही।
आप बहुत खुश मिजाज हैं और कभी गुस्सा आता है आपको किसी चीज़ को लेके?
नहीं, गुस्सा होने का कोई जेन्युइन कारण हो, हाँ नहीं, जेन्युइन कारण हो, जैसे कोई चीज़ बहुत ही ज़रूरी हो कि ये होना चाहिए, हाँ वो नहीं हो पाता है तो थोड़ा बहुत तो गुस्सा नॉर्मल है, सामान्य इंसान है, आ ही जाता है।
क्योंकि जब भी मैं देखता हूँ आपके चेहरे पे स्माइल ही रहती है।
लेकिन ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि हम लोग जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं और सबका खुशी खुशी से काम किया जाए।
एक सवाल है, अ, बीते साल आप देवरिया खास में रहती हैं, ज़मीन को लेके कोई विवाद हो गया था, मीडिया में भी काफ़ी आया था, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि डॉक्यूमेंटेड है। अ, क्या मामला था और क्या था?
वो एक्चुअली वो ज़मीन जो है हम लोगों की पुश्तैनी है, सौ वर्षों से, मतलब मैं वही पैदा नहीं हुई थी उसके पहले से वो ज़मीन है हमारे दादाजी के और पहले से। वहाँ पे बरगद का पेड़ आप देखेंगे सौ सालों पुराना है, वो सब हम लोगों का है।
मैं खुद भी देवरिया खास में ही रहता हूँ।
हाँ, और मैं हम लोग वहीं पे खेले कूदे पढ़े लिखे हैं और बाद में हमारी सेकंड दादी थी तो उनके हिस्से का बगल का ज़मीन था जो उन्होंने बेचा था एक ठाकुर साहब लोगों को, जिसमें राज बहादुर सिंह हमारे पड़ोसी भी थे। तो वो तीन उनके चाचा थे, तीनों को लिखा था। तीनों ने, दो लोगों ने अपना अपना ज़मीन बेच दिया। तो उन ज़मीन के में ये, ये लिखवाए थे जो हमसे विवाद कर रहे थे राम प्रवेश सिंह, जबकि उनका ज़मीन उधर है, हमारा ज़मीन फ्रंट पे, हाँ न, हमारा ज़मीन फ्रंट पे नहीं, इन्होंने चालाकी की थी।
नंबर का कंफ्यूजन।
इन्होंने ये चालाकी की थी कि ज़मीन यहाँ पे है और इन्होंने यहाँ का पूरा चौहद्दी अपने बैनामे में लिखवा दिया। हमारे ज़मीन की चौहद्दी इन्होंने, चूँकि उनको पता था कि ये तीन चार लोगों का हिस्सा है और ये लोग जो है आपस में इन लोगों की बनती नहीं है और कम पढ़े लिखे लोग हैं।
दूसरी महत्वपूर्ण बात, आप मंत्री हैं, पार्टी में हैं, तो एक डेंट लगाने की भी बात रही होगी कि आपकी छवि को डेंट लगाया जाए।
हाँ। हाँ, ये ये अत, अति महत्वपूर्ण बात है। मैं आपको बता दूं कि जो जिस तरीके से उन्होंने प्रश्नवाचक चिन्ह उठाया कि ये सत्ता में रह करके सत्ता का वो अपना करके हमारी जमीन को कब्जा करें, लेकिन सच बात ये था कि वो फर्जीवाड़े तरीके से हमारी पुश्तैनी जमीन को वो अपना जमीन बनाने के लिए उन्होंने साजिश रची थी, पूरा बैनामा ही अपना गलत लिखवाया था और उनकी जमीन वहाँ है ही नहीं, उनकी जमीन कहीं दूसरी जगह है, उनको दूसरी जगह ढूंढना चाहिए।
भारत गांव का देश है, आप ग्राम्य विकास राज्य मंत्री हैं, तो गांव को लेकर क्या कुछ योजनाएं चल रही हैं, कैसे आप काम कर रही हैं? क्योंकि गांव को संवारना बहुत जरूरी है, गांव संवरेगा तो देश संवरेगा। प्रधानमंत्री मोदी जी भी यही कहते हैं और उन्होंने एक तो बहुत अच्छा सांसद आदर्श ग्राम योजना भी चलाया था, तो उसको लेके क्या कुछ चल रहा है अभी?
मैं ये बताना चाहूँगी कि जब से इस देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी हुए हैं और उत्तर प्रदेश की बागडोर जब से परम पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी, दोनों जो डबल इंजन की सरकार, दोनों के नेतृत्व में जो काम हो रहे हैं, आप जो साठ पैंसठ साल पुरानी सरकारों के जो काम किए हुए चीज़ों पर देखें तो लगेगा कि ये दस सालों में ही नया उदय है, नया भारत का उदय हुआ है। आज गांव-गांव में जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर कह लीजिए, गांव में ग्राम पंचायत भवन बन गया, जो ग्राम सचिवालय बन गया, ग्राम में अमृत सरोवर बन गया। आज गांव-गांव में जो प्राथमिक विद्यालय जीर्ण शीर्ण स्थिति में रहा करते थे, आज वो सारे प्राथमिक विद्यालयों का कायाकल्प कर, कल्प करके उसमें साफ पीने का पानी हुआ, उसमें बच्चों के बैठने की बेंच हुई। आज जिस प्रकार जो टीचर्स आते थे नहीं आते थे, कोई पूछने वाला नहीं था, प्राथमिक विद्यालयों की ये बदहाली वाली सूरत थी। आज सारे टीचर्स बायोमेट्रिक हाजिरी देते हैं, बच्चों को मिड डे मील के माध्यम से लगातार भोजन मिल रहा है, साफ सुथरा मेनू बदल बदल के, और उनके अभिभावकों के खाते में उनके नाप का ड्रेस बनवाने के लिए बारह सौ रुपया उनके डीबीटी के माध्यम से उनके खाते में दिया जा रहा है।
डीबीटी।
तो गांव के संपूर्ण विकास, सभी लोगों का उत्थान हो, शिक्षा हो, उनका स्वास्थ्य हो, और गांव से जो भटक के तहसीलों में जाके लोग चक्कर काटा करते थे, आज ग्राम सचिवालय के रूप में जो हमारा ग्राम पंचायत भवन बना है, उसमें कंप्यूटर सहायक बैठ रहा है और सारी चीज़ें आप वहीं से ऑनलाइन कर सकते हैं और आपको कहीं भी सौ रुपया पचास रुपया देने की ज़रूरत नहीं है और कहीं तहसीलों के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। आगे उसको राजस्व से भी जोड़ दिया जाएगा, जाति प्रमाण, जाति आय निवास, इस तरह के भी आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारी चीज़ें आपको गाँव में ही बैठ के, यानी कि गाँव के लोगों को कहीं भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक रही मेरे विभाग की बात, तो मेरे विभाग से तो आज गांव-गांव में स्वयं सहायता समूह की बहनों को, अगर जो बहनें कभी सोचती भी नहीं थी, कम पढ़ी लिखी थी, बोलती थी खाना पीना बना लिया, जानवरों को चारा डाल दिया, उपले बना लिया, इससे ज़्यादा कोई काम ही नहीं है हमारे पास। ऐसी बहनें भी आज हमारी स्वयं सहायता समूह के माध्यम से अपने आप को सशक्त और मजबूत कर रही हैं और रोजगार से भी सरकार लगातार उनको जोड़ रही है, लखपति दीदी बना रही है।
उद्यमिता से जुड़ रही हैं।
हमारी बीसी सखियाँ हैं, सखियाँ हैं जो कम पढ़ी लिखी हैं, हाई स्कूल इंटर भी पढ़ी लिखी हैं, जो चला सकती हैं उस ऑपरेटर्स को, उनको ट्रेनिंग दी जा रही है। और बैंक खुद ही घर में चल चल के जा रहा है, जो बहनें घर से बाहर नहीं निकल सकती थी या जो विकलांग बुजुर्ग लाइन नहीं लगा सकते थे बैंकों में, उनको भी सुविधा प्रोवाइड कर रही है। इससे हमारा गाँव की व्यवस्थाएं तो सुदृढ़ हो रही हैं, लोगों को मजबूत तो किया ही जा रहा है, लोगों को हर तरह का लाभ दिया जा रहा है। इसके साथ साथ वो बहन भी अपने आप को सशक्त, मजबूत, आत्मनिर्भर और स्वावलंबी बना रही है। और एक उसकी अपनी पहचान, बेटी, बीबी, माँ, बहू के साथ साथ उसकी अपनी एक बीसी दीदी के नाम से वो भी जानी जा रही है। तो इस प्रकार की जो सरकार की योजनाएं हैं वो लगातार गाँव में ही काम, आज गाँव में आप चले जाइए, किसान है, कौन किसानों को पूछता था, खाद है, बिजली है, बिजली का ये हालत रहता था कि मतलब गाँव में छः घंटा रात में आया तो छः घंटा दिन का, अभी हफ्ते में अगर एक हफ्ता छः घंटा रात का है तो रात का रहेगा और एक घंटा अगर दिन का रहेगा तो दिन का रहेगा।
उस दौर से तो मैं भी गुजरा हूँ।
उस दौर से हम सभी गुजरे हैं, पूरे उत्तर प्रदेश के लोग गुजरे हैं। आज कंडीशन है कि जितनी शहर में बिजली रहती है उतनी गांव में भी बिजली रहती है। आज बच्चों को रात को जाग करके या किसानों को रात को जाग करके सिंचाई नहीं करना पड़ रहा है, बच्चे टाइम से बिजली पा रहे, अपनी पढ़ाई भी ठीक प्रकार से कर पा रहे हैं। खाद बिजली के लिए, खाद के लिए और लाठी नहीं खाना पड़ रहा है, खाद भी कंप्लीट लोगों को मिल रही है। यानी कि सारी व्यवस्था किसान हो, नौजवान, आज नौजवानों को भी रोजगार से जोड़ने के लिए सरकार की तमाम योजनाएं हैं। आप छोटे-छोटे नौजवान जो छोटे-छोटे घरों के कम पढ़े लिखे बच्चे बाहर भागते थे, जा करके छोटा-मोटा काम करते थे, पलायन की स्थिति थी, बॉम्बे दिल्ली गुजरात तो जाते ही थे, बाहर भी वीजा बनवा बनवा के जाते थे।
सही बात है, यूपी और बिहार में पलायन की स्थिति बहुत ज़्यादा।
आज कौशल भी, हाँ, पलायन की स्थिति में रहता था और कैसे किन नजरों से बाहर प्रदेश वाले भी देखते थे यूपी वालों को, ये किसी से गुजरा नहीं है, मतलब आप सभी इस बात को जानते हैं। और आज बच्चे हमारे कौशल विकास योजना के तहत ट्रेनिंग ले लेके और ट्रेनर बन के, कुशल कारगर बन करके अच्छी अच्छी कंपनियों में काम कर रहे हैं। और लगातार सरकार जितनी भी सरकारी वैकेंसी है वो तो निकली रही है, हम भर ही रहे हैं, भ्रष्टाचार मुक्त भर रहे हैं। उसके अलावा हम संविदा पे भी, आउटसोर्सिंग पे भी जोड़ रहे हैं और आउटसोर्सिंग भी बुरी चीज़ नहीं है।
अपने घर में ही रह करके आपको पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार तक कमाई करने का मौका मिल रहा है। कहीं बाहर जाने का सोचेंगे कि दस हज़ार हम कहीं कमाएँगे तो पाँच हज़ार बच्चों को भेजेंगे तो पाँच हज़ार खुद खाएँगे, लेकिन आज मिल रहा है, उसमें भी सिक्योरिटी लगा दी गई है। इसके पहले थोड़ा काफ़ी अपवाद था, लेकिन उसको भी अब ठीक कर लिया गया है। कोई भी हमारा बच्चा जो सेलेक्ट होगा उसको निकाला नहीं जाएगा, कंपनियाँ भले ही अपनी बदलती रहें, बच्चे सेलेक्टेड रहेंगे।
योगी योगी सरकार में आप राज्य मंत्री हैं, योगी जी अपनी कार्यशैली की वजह से विख्यात हैं, पूरे देश में लोकप्रिय हैं, विदेशों में भी उनकी चर्चा होती है।
जी। जी।
आप योगी जी से योगी जी की सरकार में अभिन्न हिस्सा हैं, उनके साथ मिलके काम करती हैं। योगी जी का क्या खास व्यक्तित्व है, मतलब कैसा लगता है उनके साथ काम करके?
आ, मुझे लगता है कि योगी जी का व्यक्तित्व एक राजनेता से ऊपर उठ के है। एक राजनीति करना अलग बात होता है और संपूर्ण कल्याण करना, सबके बारे में सोचना, हर व्यक्ति के बारे में सोचना और किस प्रकार समस्याओं का तुरंत निदान हो उसके बारे में सोचना, कोई चीज़ें पेंडिंग ना रहे, कोई चीज़ लटके नहीं, जो योजना हमारी चले वो भ्रष्टाचार मुक्त सीधे गाँव में अंतिम व्यक्ति तक पहुँचे, जिसके लिए 24 घंटे वो काम करते हैं, कब सोते हैं कब जागते हैं इसका अंदाज़ा हम लोग हम लोग नहीं लगा सकते। और उनसे बहुत प्रेरणा मिलती है हम सभी को काम करने के लिए। हमारे यहाँ भी लोग कहते हैं आप कब कहाँ रहती हैं पता ही नहीं चलता, कभी इस जनपद में कभी उस जनपद में। तो मैं सबसे कहती हूँ कि जिसका नेतृत्व करने वाला व्यक्ति हाँ 24 घंटे जाग रहा हो कि उत्तर प्रदेश की एक एक हमारी जनता अच्छे नींद से सोए, स्वस्थ रहे, शिक्षित हो, बीमारू राज्य से ऊपर किया, उत्तम प्रदेश बनाया। आज बाहर के लोग उद्यम करने हमारे उत्तर प्रदेश में आ रहे हैं, कंप्लीट सारी व्यवस्थाएँ हमारे उत्तर प्रदेश को मजबूती से प्रदान करा रहे हैं। तो उनसे मैं रात दिन प्रेरणा ही लेती हूँ कि कैसे उनके मार्गों पर हम सभी चल सकें और उसी प्रकार सेवा दे सकें।
दौड़ भाग तो आपकी भी बहुत रहती है, मैं देखता हूँ आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आपके कार्यक्रम कभी इस जनपद में कभी उस जनपद में। आपकी हॉबीज़ क्या है और दिनचर्या क्या है, कैसे मैनेज होता है सब कुछ?
देखिए, मेरे अंदर शुरू से एक बात थी कि जब जो जिम्मेदारी मिले उस जिम्मेदारी को पूर्णता पूर्ण करना है, ये एहसास हमेशा मुझे रहा। मैं जब मैं बताई आपको छोटे छोटे पदों पे जब मैं थी, चाहे नगर के उपाध्यक्ष रही, नगर के मंत्री, लगातार सारे मीटिंग्स करना, जो पार्टी के कार्यक्रम आए वो करना, लगातार करती थी। और जब मैं विधानसभा का चुनाव लड़ी तो मैं चुनाव हारी भी दो दो बार, फिर भी मैं एक विधायक के रूप में जनता के बीच में लगातार उपस्थित रही, उनके हर सुख दुख में उनके हर कार्य को लेकर के मुद्दा बना करके आगे लड़ती रही।
और आज मैं जब विधायक हूँ, मुझे पूरा शक्ति मिली है कि मैं विधायक के रूप में काम करूँ, तो लगातार हम अपने क्षेत्र की जनता के लिए सोचते रहते हैं। मुझे, मैं आपको बता दूँ, रात में मुझे नींद भी नहीं आती। अगर नींद आती तो नींद में भी मैं सोचती रहती हूँ कि कौन सी योजना को ले चलना है मेरे विधानसभा के अंदर और उत्तर प्रदेश में कैसे सारी योजनाओं को ठीक प्रकार से लागू कराया जाए। इसलिए उत्तर प्रदेश के हर जनपद में भी मंत्री होने के नाते जाती हूँ, समीक्षा बैठक करती हूँ और काफ़ी जो नई योजनाएँ हमारी संचालित हो रही होती हैं उनको मैं जा करके निरीक्षण भी करती हूँ, देखती हूँ, जो कमी बेसी होता है डांट फटकार भी लगाती हूँ। तो मतलब जितना बड़ा पद हो तो निश्चित रूप से अगर बड़ा पद है तो भाग दौड़ किए बिना इसको ठीक प्रकार से नहीं किया जा सकता। तो बड़े पद की ज़िम्मेदारी पूर्ण करना होता है। निश्चित रूप से मैं उस, मुझे नहीं लगता कि मैं ज़्यादा करती हूँ, मैं इससे भी ज़्यादा मुझे और करना है और भागना है जनता के लिए, इसका मैं पूरा प्रयास करती हूँ।
लोकसभा से एक चुनाव लोकसभा चुनाव नज़दीक है, उससे एक सवाल ले लेते हैं। अब की बार 400 पार का नारा है और आपका विधानसभा क्षेत्र सलेमपुर है, वहाँ से सांसद हैं रविंद्र कुशवाहा जी, जो तीसरी बार टिकट उनको मिला हुआ है। तो मैंने देखा सोशल मीडिया पे, मैं व्यक्तिगत नहीं गया हूँ सलेमपुर, कि बहुत ज़्यादा विरोध है उनका, कई वीडियोस वायरल हुई जहाँ से उनको वापस लौटाया गया। तो आपका क्या एनालिसिस है?
हाँ, मुझे लगता है कि जनता अब की बार 400 पार का जो नारा है, जनता एकदम तैयार है 400 सीट देने के लिए। रही बात हमारे सलेमपुर विधानसभा में, सलेमपुर लोकसभा भी है, वहाँ से हमारे माननीय सांसद रविंद्र कुशवाहा जी को तीसरी बार दिया गया है। तो शीर्ष नेतृत्व का जो फैसला है, निश्चित रूप से हमारी पूरी जनता, हमारे कार्यकर्ता उनके साथ हैं। और ये विरोध राजनीति है तो जो विपक्षी पार्टियाँ भी है ना भाई, तो सपा और बसपा वाले लोगों का ये सब काम है, ये सब कुछ न कुछ कर करके और इधर उधर बताना। बाकी बात मुझे नहीं लगता कि हमारी जनता या कहीं भी हमारे नेता के खिलाफ कोई है, सभी लोग उनके साथ हैं। सभी अभी हम लोग जा रहे हैं, 22 तारीख को कार्यालय का उद्घाटन है, हम उपस्थित रहेंगे और सारे हमारे कार्यकर्ता भी उपस्थित रहेंगे। तो राजनीति है, कहीं-कहीं इस तरह का लोग ऑडियो और वीडियो बना करके अपना चलाते रहते हैं कि किस तरह छवि खराब की जाए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और इस समय संपूर्ण देश की जनता मोदी जी को देख रही है, मोदी जी के किए गए कार्यों को देख रही है और उत्तर प्रदेश में योगी जी को देख रही है, योगी जी के किए हुए कार्यों को देख रही है। और रविंद्र कुशवाहा जी हमारे सांसद हैं माननीय, उन्होंने भी काफ़ी काम किए हैं। अभी आया है, काम हो रहा है, जितना भी केंद्र से आया है सब बड़ी बड़ी सड़कें हमारी जो हैं वो सब शिलान्यास भी हो चुका है और वो आगे पेड़ वेड़ बड़ी तेजी से राम जानकी मार्ग का आप देख रहे हैं, सब कट रहा है, सब बनने वाला है। तो मुझे नहीं लगता कि कहीं से इस विरोध का कोई, अगर जैसा आप बता रहे हैं, मुझे तो जानकारी नहीं है इस विरोध विरोध का, हाँ, तो ऐसा कुछ नहीं है।
मैंने भी सोशल मीडिया पे ही देखा, मैंने बताया।
लेकिन अगर ऐसा कुछ हो तो ये बस वही जो कुछ कर नहीं पा रहे हैं, जिनकी कोई जगह नहीं है, उनका कोई स्थान नहीं है, तो वो कैसे अपनी स्थान को बना पाएँ? तो वो अपने स्थान बनाने की बजाय वो कहाँ कुछ कहीं ना कहीं इस तरह की कमी ढूंढ ढूंढ के या लोगों को बरगला देते होंगे।
इसी का एक प्रयास।
ऐसा कुछ मैंने तो देखा नहीं है, लेकिन अगर आपने बताया तो वो विपक्षियों की चाल है, वो बिल्कुल जनता उसका जवाब देगी।
आप काफ़ी लोकप्रिय हैं और काफ़ी लोकप्रिय हैं। एक बार देवरिया में किसी कार्यक्रम के में जाने के दौरान आपके काफिले पे हमला हुआ था, ये अखबारों में हमने पढ़ा। तो क्या मामला था? हालाँकि अखबारों में पेरेंट्स का भी पक्ष आया था, चूँकि लड़के नाबालिग थे, कि हमला नहीं हादसा है। तो क्या था ये मामला? बहुत दिलचस्पी है जानने की।
आ, ये ये मैं कह सकती हूँ कि आ, वो लड़का कम एज का था, ज़्यादा एज का था नहीं मुझे पता, लेकिन थोड़ा उपद्रवी दिमाग का लड़का था। हाँ, और हम लोग जा रहे थे, हमारे काफिला जा रहा था, तो जैसा कि आगे दाएं बाएं करने के लिए पुलिस वाले लोग अपना हाथ दिखाते ही हैं कि थोड़ा बाएं हो जाओ, ऐसा करके और हुटर उटर बजा, तो पता नहीं उस बच्चे के अंदर दिमाग में क्या अलग से अतिरिक्त आया, उसने जाना कि नहीं जाना क्या हुआ, फिर उसने हमारी गाड़ी पे मारा।
हम्म। हो सकता है समाजवादी पार्टी से जुड़ा युवा हो।
हम्म तो <laughs> जो जो भी हो, अब आ, मैं भी सोच नहीं पाई कि मतलब मेरा तो कहीं किसी से देवरिया जनपद में भी किसी से ही कोई इस तरह का कोई बात ही नहीं है।
इसीलिए मैंने कहा आप काफ़ी लोकप्रिय हैं।
हाँ, तो कहीं कुछ ऐसा है नहीं, और उसने ऐसा किया तो फिर पुलिस ने अपना काम किया।
राम मंदिर बन गया है, आपने दर्शन किया भी बीते दिनों योगी जी के साथ, पूरे मंत्रिमंडल के साथ, कैसा अनुभव हुआ?
ये तो उस दिन से पूछिए, उस समय कालखंड से पूछिए जिस टाइम हम लोग अपने अपने विधानसभाओं में बैठ के जनता कार्यकर्ता के साथ बैठे हुए थे, वो महत्वपूर्ण पल देखने के लिए जिसके लिए हाँ विश्व साक्षी बना था, और उस पल को देखने के लिए हम लोग बैठे थे, जो इतने सारे लोगों की इतने सालों, सौ सालों की जो उम्मीद थी।
जिसका पूरा विश्व साक्षी बना था।
अरे हम लोग तो गाना गाया करते थे अपने बेटे बेटियों की शादियों में, तो अयोध्या में राम, हाँ, और जानकी जनकपुर से सीता का गानों में हर समय उद्घोष होता था। ये कोई आज और कल की ऐसी कोई बात नहीं है जैसा कि विपक्षी बताते हैं, ये 500 साल पुरानी बात थी जो हमारे रामलला अपनी जगह पर नहीं थे, विदेशी आक्रांताओं ने जो आक्रमण किए और जो ये सब चीज़ें स्थापित किए, तो ये सब चीज़ें जब उस कालखंड में हम लोग बैठे और जब हम लोग को दिखा और जब हमारे मोदी जी ने ले करके पूजा करने चाहिए, हम सभी एकदम उठ के खड़े हो गए। और जब जब प्रभु श्री राम का दर्शन हुआ तो मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि एक अचानक लगा कि हाँ प्रभु हमारे आ गए।
खुशी आपके चेहरे पे अभी भी दिख रही है।
और बहुत उस महत्वपूर्ण पल को मैं हमेशा, मैं इस बात से भी मतलब बहुत खुश हूँ कि प्रभु श्री राम इस टाइम पे मुझे विधायक बनने का अवसर मिला, इस टाइम पे मुझे मंत्री बनने का अवसर मिला।
ये सही बात है, एक अच्छी अनुभूति है कि आपके कार्यकाल में हो गया,
हाँ, कि वो जो एक हमारे कालखंड में ये चीजें हुई, हम हाँ, ये हम सभी बहुत बहुत सौभाग्यशाली हैं।
ये इतिहास में दर्ज हो गया चीजें।
और मैं तो इस देश के प्रधानमंत्री जी को बार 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 कोटिशः नमन करती हूँ कि जब से इस देश की बागडोर को संभाला है, ये देश निरंतर मजबूत हो रहा है और बिना जाति पाति भेदभाव और भ्रष्टाचार मुक्त भारत आज देश सशक्त और मजबूत हो रहा है। अपने देश की तो बात छोड़िए, हम सशक्त और मजबूत आत्मनिर्भर तो हो ही रहे हैं, विश्व में भी विश्व गुरु बनने की तरफ है। आज सारे हमारे जितने राष्ट्रपति हैं जो जगलर देश हुआ करते थे, जिनके हमको बात सुननी पड़ती थी, आज सब राय लेते हैं इस देश के प्रधानमंत्री से। हमारे जब देश के प्रधानमंत्री जाते हैं तो अगुवाई करते हैं, स्वागत करते हैं, पूरा भारत बहुत ही गौरवान्वित फील करता है उस समय। और हम सभी बहुत खुश हैं कि ऐसे शीर्ष नेतृत्व हमारे प्रधानमंत्री जी हैं जो सबका ख्याल रखते हैं, सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास जो था हमारा नारा, सबका ख्याल रखते हैं। निरंतर उनके नेतृत्व में हमारा देश और सशक्त और मजबूत होगा।
तो हमारे साथ राज्य मंत्री vijay laxmi gautam जी थी। बहुत बहुत धन्यवाद मैम कि आपने इतना कीमती वक्त दिया।
धन्यवाद।